आज रसोई के स्वाद में बन रही है palak की बहुत ही हेल्दी रेसिपी, बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करते हैं और अपने घर वालों को खिलाते हैं तो अगर वो एक रोटी खाते हैं तो वो दो या तीन और दो रोटी खाने वाला चार रोटी इसको खा जाएगा इस सब्जी के साथ। बहुत ही हेल्दी सब्जी है, इसमें जो भी चीज़ हमने डाली है वो सारी बहुत ही हेल्दी है, झटपट से बनने वाली है क्योंकि हरी सब्जी है तो इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बहुत सारी चीज़ें इसमें नहीं डालनी हैं और बहुत ही डिलीशियस सब्जी बन करके तैयार होगी। यानी हेल्थ और टेस्ट दोनों आपको एक बोल में ही मिल जाएगा। Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए palak ki sabji बनाना शुरू करते हैं। palak ki sabji बनाने के लिए हमने लिया है लोहे की कढ़ाई, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है palak ki sabji बनाने के लिए। इसमें हमने डाल दिया था दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाला है, कोल्ड प्रेस्ड मस्टर्ड ऑयल। जब वो थोड़ा गर्म हो जाए तो उसमें एक चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग डाल दी है। जब जीरा छिटकने लग जाए तब हमने इसमें दो चम्मच लहसुन, हरा मिर्च और अदरक का पेस्ट डाल दिया है। जो मैंने लहसुन लिया है वो जो हरे पत्ते वाला लहसुन आता है, क्योंकि विंटर सीज़न है तो इसमें आपको हरा लहसुन ज़रूर मिल जाएगा, तो वो हमने पिसा है जो रेगुलर लहसुन होता है उसकी जगह पे। ये हमने ले लिया है हरी प्याज, स्प्रिंग अनियन जिसे कहते हैं, वो हमने ले लिया है और वो हमने बिल्कुल बारीक चॉप करके इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा जब हमारी प्याज पक जाएगी तब हम उसमें थोड़े से अपने दो टमाटर हमने लिए हैं मीडियम साइज़ के, वो डाल दिए हैं और साथ ही हम थोड़े से सूखे मसाले इसमें डाल देंगे। अगर आप लहसुन जो है इस इसकी जगह, हरे लहसुन की जगह अगर आप रेगुलर वाला लहसुन चाहते हैं तो वो भी आप करीब आठ से दस लहसुन लेकर के इसमें डाल दीजिएगा, क्रश करके या पिस करके। अब हमने इसमें डाल दिया है हल्दी, स्वाद के हिसाब से नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये मेरी कश्मीरी लाल मिर्च है जो कि तीखी कम होती है, लेकिन इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। हल्दी भी हमने आधा चम्मच ही डाली है, आधे चम्मच से थोड़ी सी कमी हल्दी रखिएगा और नमक जो है स्वाद के हिसाब से। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, जो इसमें हमने प्याज का यूज़ किया है, ये जो हरी प्याज होती है इसमें विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन बी टू भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा ये थायमीन और विटामिन का एक अच्छा स्रोत होती है। इसके साथ साथ इसमें copper, phosphorus, magnesium, potassium, chromium और मैग्नीशियम जैसी चीज़ें पाई जाती हैं जो कि हार्ट के लिए बहुत अच्छी होती है। सांस की बीमारी अगर आपको हो तो प्याज बहुत अच्छी है। जब ये हमारी प्याज अच्छी तरीके से पक जाएगी और हमारा टमाटर गल जाएगा तब हम इसमें ये मैंने पूरी एक गड्डी palak जो होती है वो ली है, उसको अच्छी तरीके से धो करके बारीक काट लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करके, पहले हमने प्याज को ढक करके पकाया था, लेकिन अब हमें इसको ढकना नहीं है क्योंकि palak डाल दी है तो palak को ढक करके नहीं पकाएंगे। बहुत जल्दी से ये palak हमारी पक जाती है। जब हमारी palak पक जाए और गैस हम बंद करने वाले हों, उसके पहले हम आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। थोड़ा सा और भुनेंगे, बहुत ज़्यादा इसका पानी नहीं जलाएंगे और ना ही हम बहुत ही ज़्यादा palak को पकाएंगे क्योंकि हरी सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना चाहिए। जब ये बस बंद करने वाले हों तब हम इसमें एक मुट्ठी भर के हम हरा धनिया काट करके डाल देंगे। ये सारी चीज़ें इस टाइम सीज़न में बहुत ज़्यादा मिल रही हैं और सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी होती हैं। धनिया की पत्ती जो होती है वो इंसुलिन को आपके बहुत कंट्रोल करती है। इसमें जो भी चीज़ हमने palak और प्याज डाली है, हरी प्याज जो है वो आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल करती है। इसके ऊपर हम एक तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए हमने तड़का पैन चढ़ा दिया है। इसमें हम एक चम्मच mustard oil, cold press mustard oil का डालेंगे। फ्रेंड्स, बार बार आपको बताती हूँ कि अच्छा घी, तेल, आटा सब यूज़ करना शुरू करिए, आपकी हेल्थ अपने आप इम्प्रूव होने लग जाएगी। तेल जब थोड़ा गर्म हो जाएगा तो उसमें आधा चम्मच जीरा और चार से पाँच साबुत लाल मिर्च और थोड़ा सा हमने लहसुन लिया है एक चम्मच। ये भी मैंने हरे लहसुन का जो नीचे वाला पार्ट होता है उसको चॉप करके डाला है। आप चाहें तो इसकी जगह जो लहसुन आता है, जो साबुत लहसुन होता है, उसको भी चॉप करके आप डाल सकते हैं। जब ये अच्छी तरीके से थोड़ा सा लाल हो जाएगा तब हम ऊपर से इसके तड़का लगा देंगे। अगर आप घी खाते हैं तो आप चाहें तो जो हमने तेल का यूज़ किया है उसकी जगह आप गाय के घी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आजकल हम वेगन डाइट पे हैं तो मैंने इसमें सरसों के तेल का ही यूज़ किया है। सरसों का तेल जो है वो कोल्ड प्रेस्ड ऑयल ही यूज़ करिए। सब्जी हमारी बन करके तैयार हो गई है। इसको गरम गरम सर्व करिए बाजरे की रोटी के साथ। फ्रेंड्स, इसको बाजरे की रोटी के साथ अगर आप खाएंगे ना तो इसका टेस्ट जो है वो दुगना हो जाएगा। बाजरे की रोटी की रेसिपी बहुत जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। लोहे की कढ़ाई में बनाया है हम लोगों ने तो इसमें और भी ज़्यादा आयरन आ गया है क्योंकि palak में ऑलरेडी बहुत आयरन होता है और लोहे की कढ़ाई में हमने बनाया तो इसमें और ज़्यादा पौष्टिकता इसकी बढ़ गई है। तो दोनों ही चीज़ें जो हमने यूज़ की है फ्रेंड्स, इसमें जो हमने palak यूज़ किया है, प्याज यूज़ किया है, दोनों ही बहुत ही हेल्दी होता है। इसके साथ हमने हरा लहसुन यूज़ किया है, वो भी बहुत हेल्दी है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से एक बार आप इस palak ki sabji को बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा। हमें बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलती हूँ एक नई और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.